अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तुशाम। ये है हमारा जी Aquos zero five G basic D X model. ये स्पेशल एडिशन है, आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी के अंदर देखने को मिलेगा। क्वालकॉम processor सात सौ पैंसठ ही यूज़ किया गया है। स्पेसिफिकेशन जो है वो मिलते जुलते हैं हमारे Aquos zero five G basic वाले के साथ। आठ जी बी रैम के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा। टैक्स की बात कर ली जाए तो जी बारह हज़ार पाँच सौ टैक्स इसका आपको देखने को मिलेगा। इससे पहले जो five G zero basic simple वाला मॉडल था उसका तीन हज़ार आठ सौ पचास रुपये टैक्स देखने को मिलता था। लुक उसी तरह है, लेकिन व्हाइट कलर के अंदर यार मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगा है। प्लास्टिक बॉडी के अंदर देखने को हमें ये मिलता है। डिस्प्ले ओलेड यूज किया गया है। दो सौ चालीस यार हर्ट्ज जो है इसमें इस देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर आप देखें आपको सेटिंग इसकी नहीं देखने को मिलती। मुझे किसी ने कमेंट में भी यही कहा था कि जी इसकी सेटिंग जो है वो दिखाएं, लेकिन टू फोर्टी हर्ट्ज किस तरह हमें देखने को मिलेंगे। तो ये भी यार मैं देखने के लिए मैं था कि यार मैंने टू फोर्टी हर्ट्ज बोला है, ज़ाहिर बात है इसकी स्पेसिफिकेशन देखी है कहीं तो टू फोर्टी हर्ट्ज तो देखने को मिलने चाहिए तो, लेकिन फिल वक्त इसके अंदर मुझे कहीं भी सेटिंग नहीं देखने को मिली कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज हैं या दो सौ चालीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट इसका स्क्रीन के अंदर देखने को मिलता है। तो जी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देख लीजिएगा। जो नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक लाजमी कर दिया करें। यार आप लोग तो कम अज़ कम शुरू वाली बात सुनते हैं, उसके बाद जब स्पेसिफिकेशन की बात आती है कंप्लीट की या पबजी मैंने टेस्ट की होती है तो उसके बाद आप जो है वीडियो को देखते नहीं। बेसिक इसके अंदर देखने का मकसद ये है कि यार ये हमारा आठ जी बी वाला और छः जी बी वाले के अंदर हमारा क्या डिफरेंस आता है। ये क्योंकि डी एक्स मॉडल है, स्पेशल एडिशन है, तो इसके अंदर हमें देखने को मिलेगा कि क्या इसके अंदर पबजी जो है वो लैग करेगी, बैटरी टाइम कितना कंज्यूम करेगी, फ़ोन कितना हीटअप होगा, थ्रॉटल कितना करेगा। तो जी अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, मज़ीद बोर नहीं करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक चीज़ बताता चलूँ यार, मैंने ये एप्लीकेशन डाउनलोड की है डिवाइस इन्फो के नाम से। एक है फ़ोन चेक, मुझे सबसे बेहतरीन ये वाली डिवाइस इन्फो लगी। आपने कोई मोबाइल की स्पेसिफिकेशन देखनी हो तो यार आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास स्पॉन्सर नहीं है किसी का, लेकिन ये मुझे अच्छी लगी। अगर आप डिस्प्ले देखें यार, आपको डिस्प्ले भी यहाँ पे पिक्सल्स देखने को मिल जाएंगे। सिक्स पॉइंट फोर इंचज़ का डिस्प्ले है, साठ हर्ट्ज़ आपको देखने को मिलेंगे। ज़्यादातर आप बाहर से स्पेसिफिकेशन जी एस एम अरीना वगैरह से या किसी और वेबसाइट के अंदर देखते हैं तो आपको दो सौ चालीस आपको रिफ्रेश रेट इसका स्क्रीन का देखने को मिलेगा। लेकिन आप ये चीज़ देखें कि इसने हमें एक्चुअल जो है सिक्स हर्ट्ज़ वाली स्पेसिफिकेशन बताई कि यार इसका रिफ्रेश रेट साठ हर्ट्ज़ है। तो ये चीज़ जो थी आपकी क्लियर हो गई कि यार हमने दो सौ चालीस वाला हर्ट्ज़ देखना है या साठ हर्ट्ज़ वाला, हमने इसकी सेटिंग कहाँ से देखनी है। तो ये जी डिवाइस इन्फो के अंदर से आके आप कंप्लीट स्पेसिफिकेशन भी देख सकते हैं कि फ़ोन की ओरिजिनल स्पेसिफिकेशन क्या है। आपने किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करना कि यार हमें उसने बताया था कि जी इसकी स्पेसिफिकेशन ये है। तो जी सिक्स पॉइंट फोर इंचज़ का डिस्प्ले ओलेड के साथ हमें साठ हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। तेईस सौ चालीस बाई दस अस्सी पिक्सल्स हमें देखने को मिलेंगे। आठ कोर सॉरी इसके अंदर सात कोर इन्होंने मेंशन किए हैं यहाँ पे। इसके बाद आप डिवाइस देखें, आपको डिवाइस इन्फो यहाँ से देखने को मिल जाएगी। इसके बाद आप सिस्टम देखना चाहें तो जी इसके अंदर आप देखें ओएस जो है एंड्रॉयड टेन इस टाइम इंस्टॉल है, बेस्ड बिल्ड नंबर आपको हर चीज़ देखने को मिल जाएगी यहीं। तो ज़्यादातर जो है आप ये इस डिवाइस को यूज़ किया करें बजाय इसके कि आप जो है किसी वेबसाइट के ऊपर जाके अपनी स्पेसिफिकेशन को देखें। यहाँ पे आप देखें आपको रिलीज डेट भी देखने को मिलेगी सितंबर ज़ीरो फोर ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन्टी। तो ये चीज़ यार मुझे काफ़ी अच्छी लगी, तो मैंने चाहा कि यार मैं आपको यहीं से देख के आज स्पेसिफिकेशन बताता हूँ कि यार ये देखें कि इसने मुझे जो एक्चुअल बनती है स्पेसिफिकेशन किसी थर्ड पार्टी के थ्रू जो है वो वेबसाइट के थ्रू मुझे उसने नहीं बताई। थर्ड पार्टी तो फिल वक्त ये भी है, लेकिन ये है कि ये जेन्युइन आपको स्पेसिफिकेशन बता रहा है। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सात सौ पैंसठ यूज़ किया गया है। इसके बाद वो कोर सीपीयू जो है आर्किटेक्चर बताएगा कि जी ये ये वाला जो है ये किसी और काम के लिए, ये बेसिक आर्किटेक्चर ये होते हैं, कोई परफॉर्मेंस का होता है, कोई जीपीयू के लिए कंट्रोल कर रहा होता है, तो इसी तरह इन्होंने वो डिवाइड किए होते हैं। अगर वो सीपीयू की डिटेल देखना चाहते हैं तो मेरी एक वीडियो ऑलरेडी बन चुकी है सीपीयू के डिटेल के मुतल्लिक। अगर आप इसमें जीपीयू भी देखें तो यार अगर जीपीयू आप देखें रेंडर, ये बेसिकली ग्राफिक को कंट्रोल करता है, ये छः सौ बीस ज़्यादातर आप देखेंगे, मैं जब भी क्वालकॉम का नाम लूँगा तो मैं जीपीयू कंट्रोलर के साथ ये लाजमी बोलूँगा कि जी इसका एंड्रीनो जो है वो छः सौ बीस है या सात सौ बीस है या सात सौ साठ है, इस तरह मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि क्वालकॉम के साथ एंड्रीनो ही यूज़ किया जाता है ग्राफिक को कंट्रोल करने के लिए क्वालकॉम के processor के लिए। इसके बाद हम बैटरी के सेगमेंट सॉरी बैटरी की साइड पे आते हैं तो जी यहाँ पे हमें हेल्थ भी देखने को मिलेगी। जी हमारी बैटरी की हेल्थ काफ़ी अच्छी है जो कि गुड है। इस टाइम बैटरी सिक्सटी फोर परसेंट चार्ज है। यहाँ पे आपको बैटरी का टेम्परेचर भी देखने को मिलेगा। इसके बाद हम नेटवर्क सेटिंग देख लेते हैं। जी हमारा नेटवर्क आईपी शाईपी क्या हमें देखने को मिलता है, कौन सी हमें कनेक्टिविटी हमें देखने को मिल जाएगी, यूएसबी, एनएफसी, ब्लूटूथ वगैरह की डिस्प्ले। इसके बाद डिस्प्ले की कंप्लीट स्पेसिफिकेशन ये देखें, यहाँ पे इसने हमें बताया कि रिफ्रेश रेट आपका साठ हर्ट्ज़ और एक सौ बीस हर्ट्ज़ है, इसका मतलब है दो सौ चालीस हर्ट्ज़ हमें देखने को नहीं मिलता। एच डी आर कंपेटिबल्स देख लें, एच डी आर टेन भी है, एच एल जी भी है, H D R ten plus भी हमें देखने को मिलता है, के अंदर फोर के तक सपोर्ट करेगा। इसके बाद रैंडम एक्सेस मेमोरी हमें आठ जी बी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि कंप्लीट कभी भी नहीं यहाँ पे शो होती, तो जी हमें आठ जी बी रैम देखने को मिल जाएगी। इसके बाद कैमरा की स्पेसिफिकेशन है जी, बारह मेगापिक्सल हमें बैक पे देखने को मिलेगा ये। उसके बाद इसके पिक्सल्स आ गए, four point seven four M M lens का साइज़ बता रहा है। इसके बाद फ्रंट वाला कैमरा भी इसको ये मेंशन करता है जी, फ्रंट वाला कैमरा सोलह मेगापिक्सल आपको देखने को मिलेगा। तो इसी तरह यार आप लोग भी ये एप्लीकेशन यूज़ करके आप मोबाइल परचेज़ करना चाहते हैं, आप कोई भी चीज़ जो है मोबाइल किसी भी किस्म का आप मोबाइल परचेज़ करना चाहते हैं तो ये एप्लीकेशन आपके बहुत काम आएगी। तो जी एट the and मैं इतनी सी स्पेसिफिकेशन बताऊंगा, बाकी जो है आपने अपनी डिवाइस खुद टेस्ट करके मुझे कमेंट में बतानी है कि यार ये एप्लीकेशन आपके कितने काम आई।
ग्राफिक्स की बात कर लूँ यार, ग्राफिक्स मुझे काफ़ी अच्छे देखने को मिले इस डिवाइस के अंदर और Performance भी काफ़ी फिल वक्त अच्छी है, क्योंकि अभी तो गेम प्ले हुई है और मोबाइल का टेम्परेचर भी अभी काफ़ी लो है, इस वजह से मुझे जो है अभी गेम प्ले होगा तो फिर कोई आइडिया हो जाएगा, लेकिन फिल वक्त जो है गेम बहुत अच्छी चल रही है। आप इस फ़ोन को बाय कर सकते हैं बीस हज़ार के अंदर और बाईस हज़ार के अंदर राउंड अबाउट आपको ये नॉन पीडीए डिवाइस देखने को मिलेगी। बारह सौ बारह हज़ार पचास पाँच सौ सॉरी इसका टैक्स है पीटीए का सिम चलाने के लिए, तो आप फ़ोन को बाय कर सकते हैं। आप इसके अलावा छः जी बी रैम वाला फ़ोन, इसके इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई है बेसिक वाली, आप फ़ोन भी बाय कर सकते हैं। दोनों फ़ोन अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा सा इनकी बैटरी जो है उसके अंदर कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, थोड़ा सा सिग्नल के अंदर कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है क्योंकि हर्ट्ज़ का डिफरेंस है। तो जी थर्टी मिनट का मैच मैंने खेल लिया, सेवेंटी फोर परसेंट बैटरी थी और फिफ्टी एट परसेंट इस टाइम बैटरी रह गई है। कहीं भी मैच जो है वो लैग नहीं किया, स्क्रीन ने कहीं भी जो है मुझे दिक्कत नहीं दी, लैग नहीं किया, हीट अप नहीं हुआ और थ्रॉटल जो है नहीं हुआ कहीं भी आके। बड़ा मज़ा आया इस डिवाइस के ऊपर, आठ जी बी के ऊपर मुझे गेम खेलने का। तो डिवाइस अच्छी है, आप ये भी बाय कर सकते हैं। आप कम बजट वाले जो है वो सिंपल फाइव जी वाला भी बाय कर सकते हैं। बॉडी की बिल्ड की मैंने इसलिए बात नहीं की क्योंकि क्योंकि सेम उसी तरह लुक है इसकी जिस तरह aquos zero 5g है। साइड पे उसी तरह आपको बटन देखने को मिल जाएंगे, अंडर डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, नीचे वाली साइड पे आपको उसी तरह चार्जिंग जैक मिल जाएगा, स्पीकर मिल जाएगा, माइक मिल जाएगा। तो इसलिए मैंने फिर प्रॉपर जो है वो नहीं बताया, सिर्फ स्पेसिफिकेशन बताई और आपको ये वाली एप्लीकेशन इंस्टॉल करने का कहा कि कोई भी मोबाइल आपने बाय करना है, स्पेसिफिकेशन का नहीं पता तो आप ये एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल करके डिवाइस इन्फो के नाम से है, ये आइकन ज़हन में रख लें। तो जी ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करके आप पता कर सकते हैं कि यार आपकी डिवाइस बेसिक है क्या। तो आई होप कि मुझे इजाज़त दें यार, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ जल्द हाजिर हूँ, मुझे तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।